में कह रहा है कि ए का धनात्मक मान निकाले जिसके लिए समीकरण इसका और इसका, ये दो समीकरण दिए हैं, दोनों के मूल समान होने चाहिए। तो चलिए पहले इसके लिए देख लेते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस ए बराबर ज़ीरो। तो यहाँ मूल समान होने के लिए वही बी ए स्क्वायर माइनस का फोर ए के जगह पे वन है और सी के जगह पे यहाँ पे ए है बराबर ज़ीरो। तो यहाँ से हो जाएगा चौंसठ माइनस का फोर ए बराबर ज़ीरो, यानी कि माइनस फोर ए बराबर माइनस का चौंसठ, यह माइनस माइनस कट जाएगा, यह जाएगा भाग में ए बराबर सोलह, यह धनात्मक माना गया। दूसरे वाले के लिए भी चेक कर लो, x square plus a x plus चौंसठ बराबर ज़ीरो, इसका भी मूल क्या है, समान ही है, तो यहाँ भी वही बी ए स्क्वायर यानी कि ए का स्क्वायर हो जाएगा माइनस फोर, ए के जगह पे यहाँ वन है और सी के जगह यहाँ चौंसठ है बराबर ज़ीरो। तो इसमें इससे गुना कर दो और उधर ले जाके प्लस का कर दो, तो दो सौ छप्पन आएगा गुना करने में, उधर ले जाके प्लस का कर दिए, स्क्वायर जाएगा रूट लगेगा और दो सौ छप्पन का रूट आपका सोलह होता है। तो यहाँ से ए बराबर प्लस माइनस सोलह है और यहाँ से ए बराबर सोलह है, लेकिन कह रहा है ए के धनात्मक मान के लिए, अतः आप सीधे लिख देना लास्ट में ए बराबर सोलह, क्योंकि दोनों में जो पॉजिटिव मान आएगा उसी को पकड़ना था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।